हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आज के वीडियो में आप सुब का स्वागत हैं आज हम लोग बात कने वाले प्रोक्षी शर्वर के बारे में जनरली फास्ट इंटरनेट एक्सेज एंड वेब फिल्टर के लिए प्रोक्षी सर्वर यूज करते हैं जब हमारा स्मॉल स्वेक्मे तो चलो देखते हैं हम प्रोक्षी सर्वर किस तरह से इंस्ट्रल कर सकते हैं और क्या-क्या अडिशनल फीचर्स अवेलेबल हैं तो यह भी आप देख रहे हैं जो वेब साइट है कितनी पास्ट प्राउज हो रही है और जो भी हमें एक्सेसिबिलीटी चाहिए पास्ट मिल करेंगे और यहां पर वीम वेर वी स्पेर यूज करेंगे जो डिटेल सब लिखा हुआ है वह वेब फिल्टर का पूरा एक कमंड दिया है सेम अजूर का भी यह वालिक और अमेजॉन का भी है तो यह जिप फाइल को हम एश्ट्रेक करके भी रख देंगे मोर्त इसको हम वीम बेर फ्लेयर में जाके प्लेयर कर चक्ते हैं वीम बेर प्लेयर में आउस डाउनलोड में जाके प्री प्रडॉड्क डाउंलोर में आप वोग स्टेशन प्लेयर कर शकते हैं अब रख 15.5 से वी ऐ dough लिटाउनियरा जाना चल्क हैं यह दाउलोड हो गया है और अब यह से रन करके कि अब यूज लेक्ट अब फिनिश करें इसमें लाइसे निशा वी यहां पर इसमें इंपोर्ट करलेंगे विट्युल मशिन कुर बेर प्रिटर वाला यह जो है मिने डाउनलोड मेरा रखागा अब सब्सक्राइब अभी इसको इंपोर्ट करते ते ती स्टाट करते रूशिंगो इसमें डाउन एंस्टाल रहना है डाउनलोड एंस्टाल देना है बाद में अभी यह स्टाट बजाएगा इसमें लोगिन हमें करने की चुरू रखने है जश्ट हमार आड्रेस देखले हमार कांसोल की यह आई-पी आई-पी आड्रेस पे अवैलेबल है 10 11 3 2 7 8 4 8 0 इसका पॉर्ट नमबर है तो यह से शनौट करके रखना है और वैब कंसोल यह यह लो है लैट किया है अपस में बता दो एट-जिरो पॉर्ट है अथि यह चालू हो गया है इसको मिनिमाइज करके अभी लाइसंसिंग पार्ट हम देखते हैं यहां पर हों के लिए या फिर घर का काम के लिए यह यह कर देना है तो इससे आपको फ्री लाइसंस में लेगा कि सब्सक्राइब कर दीजिए और मेलिंग डीटेल जो है कि फुरा एक लोग इडिट कर लीजिए यहां पर आपको मेल लेटर्स करना है फिर इमेल डारेक्ट मेल कस्टमाइज कुराइब टीक कर देना है आपको मार्केटिंग फर्मिशन दे रहे हैं अब कि यह लाइसेंस फाइल यहां पर अपर अग्रेटों सब्सक्राइब करना है तो अभी हमने आप अबस नम इला था तो यह जडाल दे आधे टैन्ट वन टीटू एट पर एट पॉर एक लोग एट जिग लिए अट लोग अन नोग इन करेंगे रूट वाला लोग इन पास्वर्ट डाल किया तो आसाइन निक बार कि यहां उपर ही आपको नॉटिपियाशन मिल जादी लैसंस की इंपोर्ट करने के लिए तो आपको सिंपली लैसंस की पे क्लिक करना है और यहां पे आपको लाइसेंस फाइल है वो अप्लोड कर दो है पाकी डीटेल होगे आप देख सकते हैं आपके सब्सक्राइब हो चुका है और यहां पे हम प्रोक्सी सर्वर को रिस्टार्ट कर लेंगे और यह स्टार्ट हो गया अब भी प्रोक्सी सर्वर वापस अवैलेबल लाइसेंस की हम देख सकते हैं 366 का लाइसेंस मिल गया है तो हम लोग इसको भी यूज कर सकते हैं तो उससे पहले हम नेट्रोक को खास नेट्रोक इसको स्ट्रेटिक आपी एसाइंड कर देजे तो बार बार कुछ चेंज ना करना पड़े तो यह लिवाइस में क्लिक किया देख सेटीड और फिश्ट सब निमेश और शेव शेटिड आप यह कंविजरिशन से हो चुका है फिक हमें अपने विद्वोग में यह को यूज कर सकते हैं अज़िया है प्रॉक्षी सेटिंग्द जाना है कि वाक्षी सेटिंग में experiments में इंटर्णेट में डेसपरड में हम्रे कर शकती है और भी ये शेव कर दिया, अभी जो भी इंटरनेट मेरे ये PC में से उपरेट होगा, वो सब भी ये प्रोप्सी सर्वर से उपरेट होगा, तो इसमें ऑटोमेटिक ये सब लोग के, वेबसाइट हो जाती है, इडिशनल, और जो काम की वेबसाइट है, वो तुरंक और क्विक फास्ट ओपना, बबगेंद सेस्ट अभी रिस्क्षिण से थे, वो सभी येरं पहर बुल्बुबुभकर रखे, जो चाहिएट। जरो को मतें और बबदकॉएट इसमीड, श्यूजटकर मैंदध।